दो दोस्त दौलत और मोहन गांव से इंजीनियरिंग की तैयारी करने शहर आए थे। दोनों काफी मेहनत करके अपनी पढ़ाई करते थे। दोनों रात को देर तक पढ़ते, लेकिन सुबह को सवेरे उठकर नहीं पढ़ते थे। दोनों ने घर में माता सरस्वती की तस्वीर लगा रखी थी। उन्हें वो नहा धोकर रोज प्रणाम करते और अपने लिए अच्छे रिजल्ट की प्रार्थना करते। उनके घर में एक काम वाली आती थी खाना बनाने और घर की सफाई करने। धीरे धीरे समय बीतता रहा और उनकी परीक्षा नजदीक आ गई। मोहन तो खूब मेहनत करता, लेकिन दौलत थोड़ा आलस करता था। एक दिन माता सरस्वती एक काम वाली का वेश बनाकर उनके घर आई। काम वाली ने घर पे आकर कहा, साहब, आपके यहाँ जो काम करने आती है वो आज नहीं आ पाएगी, इसीलिए उनकी जगह मैं आई हूँ।
आप उनकी कौन हैं?
मैं उनकी बहन हूँ। इसके बाद वो घर का सारा काम करती है और काम खत्म करने के बाद मोहन और दौलत से कहती है, आप दोनों इंजीनियरिंग की तैयारी कर रहे हैं ना?
हाँ।
मैं आप दोनों को एक उपाय बताती हूँ, उसे करने से आप दोनों परीक्षा में टॉप करेंगे। लेकिन जैसा मैं बताऊं आपको उसी प्रकार करना होगा।
हाँ, हम जरूर करेंगे। आप बताइए हमें क्या करना होगा?
रोज सुबह चार बजे उठकर स्नान कर लीजिए और माता सरस्वती को सफेद फूल चढ़ाकर ओम एम ह्रीम क्लीम महासरस्वती देव्यै नमः का एक सौ एक बार जाप कीजिए। इसके बाद पढ़ने बैठ जाइए। अगर आप दोनों प्रतिदिन ऐसा करते हैं तो आपको टॉप करने से कोई नहीं रोक पाएगा। इसके बाद वो वहां से चली जाती है। जब खाना खाने का समय होता है तो दौलत और मोहन खाना खाते हैं तो खुशी से झूम उठते हैं।
अरे मोहन, इतना स्वादिष्ट भोजन मैंने तो आज तक अपने जीवन में नहीं खाया।
हाँ दोस्त, मैंने भी कभी इतना स्वादिष्ट भोजन नहीं खाया। उनके हाथ में तो जादू है।
जब दूसरे दिन उनकी असली काम वाली आती है तो मोहन उससे कहता है,
अरे काकी, कल जो आपकी बहन आई थी वो कितना स्वादिष्ट खाना बनाती है। वैसे कल आप क्यों नहीं आई थी?
मेरी तबीयत थोड़ी खराब थी, लेकिन मेरी तो कोई बहन नहीं है, फिर आपके पास कौन आई?
अरे आप क्या मजाक कर रही हैं? उन्होंने तो बताया कि वो आपकी बहन है। चलो अब आप अपना काम करो।
मोहन और दौलत को यही लगा कि वो मजाक कर रही है कि उनकी कोई बहन नहीं है। अब दूसरे दिन सुबह को दौलत और मोहन दोनों सुबह चार बजे उठ गए और माता सरस्वती की उसी तरह से पूजा की और फिर दोनों पढ़ने बैठ गए। दो तीन दिन तक तो दोनों सुबह को उठे और वैसा ही किया, लेकिन तीन दिन के बाद दौलत को सुबह उठने में आलस होने लगा। मोहन कितना भी उसे उठाता, वो थोड़ी देर में उठता हूं बोल के सो जाता और देर तक सोता रहता। लेकिन मोहन प्रतिदिन सुबह को चार बजे उठकर पूजा करने लगा और फिर पढ़ाई करने लगा। इससे वो जो भी याद करता उसे याद रहने लगा, जबकि दौलत देर से उठता और देर से पढ़ाई करता। एक दिन फिर मोहन ने दौलत से कहा,
दौलत, हमारी परीक्षा काफ़ी नज़दीक आ गई है। तुम पढ़ाई तो करते हो, लेकिन सही तरीके से नहीं, ऐसे में तुम्हारा रिज़ल्ट खराब हो जाएगा।
अरे मैं सुबह को ही नहीं पढ़ता हूँ ना, बाकी समय तो पढ़ता हूँ ना। सरस्वती माता की पूजा भी कर ही लेता हूँ। क्या फ़र्क पड़ता है सुबह को पढ़ो या कभी भी।
इसी तरह समय बीतता गया और परीक्षा का दिन भी आ गया। दोनों ने परीक्षा दी। मोहन तो काफ़ी खुश था कि उसने अच्छे से लिखा है, लेकिन दौलत को लग रहा था कि उसने उतने अच्छे से नहीं लिखा है। कुछ महीनों बाद रिज़ल्ट आया तो मोहन पूरे राज्य में टॉप कर गया, जबकि दौलत फेल हो गया। इससे वो काफ़ी दुखी हो गया। मोहन ने कहा,
मैं तुम्हें समझाता रहा, लेकिन तुम मेरी बात नहीं समझे।
घर आकर मोहन माता सरस्वती को प्रणाम करता है।
आज आपकी कृपा से मेरा इतना अच्छा रिज़ल्ट आया, लेकिन माँ, मेरा दोस्त फेल हो गया। इस बात का मुझे बहुत दुख है।
मोहन खुश होकर भी खुश नहीं था, क्योंकि उसका दोस्त फेल हो गया। जब रात को मोहन सोया तो माता सरस्वती उसके सपने में आई और बोली, मोहन, तुम चिंता मत करो, दौलत को फिर से अच्छे से पढ़ाई करने की सलाह दो और तुम्हारी तरह सुबह उठकर मेरी पूजा करके पढ़ाई करने बोलो। जिस तरह सुबह को ब्रह्म मुहूर्त में पढ़ने की वजह से मैं तुम्हारे जीवा पर बैठ जाती थी ताकि तुम्हें सब कुछ हमेशा के लिए याद हो जाए, उसी तरह मैं दौलत का भी साथ दूँगी, जिससे वो भी तुम्हारी तरह अव्वल आएगा। इसके बाद माता सरस्वती चली जाती है और मोहन की नींद खुल जाती है। सुबह होने पर वो दौलत को अपने सपने के बारे में सब कुछ बताता है। तभी उसके दिमाग में कुछ आता है और वो बोलता है,
दौलत, अब मेरा दिल कहता है कि वो जो हमारे घर काम करने के लिए एक दिन आई थी, वो और कोई नहीं, बल्कि स्वयं सरस्वती माता थी, जो स्वयं हमें सही रास्ता दिखाने आई थी।
हाँ मोहन, तुम सही कह रहे हो। नहीं तो ऐसे ही कोई हमारे घर आकर हमें ऐसी सलाह क्यों देती? वो तो काकी की बहन भी नहीं थी, वो निश्चित ही माता सरस्वती ही थी। मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई मोहन, अपने आलस की वजह से मैंने सब खो दिया, लेकिन अब से मैं कोई गलती नहीं करूँगा। माता के कहे अनुसार ही सब करूँगा।